Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So IPMAT की क्लासेस में आज हम नया टॉपिक यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं and name of our new topic is graph. तो बच्चों, ग्राफ स्टडी करने के पहले मैं ये कहूँगा कि ये मैथ्स की आत्मा है, ओके? मतलब मैथ्स जिन लोगों को बहुत अच्छा आता है या जो लोग मैथ्स को देख पाते हैं, उन इसका मतलब उनको ग्राफ बनता है। आप यदि किसी से पूछेंगे तुम्हें क्या मैथ्स दिखती है, तो वो कहेगा नहीं, मुझे मैथ्स नहीं दिखती है। बट यदि जिसे ग्राफ का बहुत ज़्यादा नॉलेज है उसे मैथ्स दिखती है, वो मैथ्स को पूरा पूरा फील करता है, ठीक है ना। तो ग्राफ एक तरीके से मैथ्स का पूरा हार्ट है और ग्राफ बनाना आपको आना चाहिए। अगर आप ग्राफ जल्दी जल्दी बना लेंगे जितने फंक्शंस के, तो
जल्दी जल्दी बना लेंगे जितने फंक्शंस के, तो
आपको चीज़ें बहुत आराम से समझ में आने लगेंगी।
चीज़ें बहुत आराम से समझ में आने लगेंगी।
तो दोस्तों, हम ग्राफ की क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहला सवाल होता है बेटा कि हम ग्राफ बनाएंगे किसका, मतलब कि हम किस चीज़ का ग्राफ बनाएंगे, और, और I can say what to plot. Plot क्या करना है, तो प्लॉट करना है, ग्राफ प्लॉट करना है, ओके। ग्राफ प्लॉट करना है, ग्राफ किस चीज़ का प्लॉट करना है बेटा? मैथ्स में जो भी आप ग्राफ प्लॉट करते हो, जिस भी चीज़ का ग्राफ प्लॉट करते हो, एक्चुअली वो जो ग्राफ होता है मैथ्स में, that is a relationship relationship. एक ग्राफ मतलब एक रिलेशनशिप होती है। किसकी रिलेशनशिप होती है बेटा? ग्राफ में दो चीज़ों की रिलेशनशिप होती है बेटा। एक होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और दूसरा जो होता है बेटा वो होता है डिपेंडेंट वेरिएबल। क्लियर बेटा? क्लियर हुआ बेटा? रिप्लाई करें।
हाँ।
तो ग्राफ जो प्लॉट होता है दो चीज़ों के बीच में प्लॉट होता है। एक होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल, जनरली जिसे हम एक्स मानते हैं, और एक होता है डिपेंडेंट वेरिएबल, जनरली जिसे हम वाई मानते हैं। तो हमें जो ग्राफ बनाने हैं वो केवल दो वेरिएबल पे बनाने हैं, इसलिए हम दो एक्सेस लेंगे। एक एक्स एक्सेस होगा जिसे हम एक्स एक्स डैश के नाम से जानते हैं, और एक वाई एक्सेस होगा जिसे हम वाई वाई डैश के नाम से जानते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ बेटा?
हम्म।
तो ग्राफ प्लॉट करने के लिए हमें दो एक्सेस की ज़रूरत है। First axis is called X axis, X X dash, and second axis is called Y axis और कॉल्ड वाई वाई डैश। दोनों एक्सेस एक दूसरे को जहाँ पे काटते हैं बेटा, उस कट पॉइंट को हम बोलते हैं ओरिजिन, और ओरिजिन के कोऑर्डिनेट्स होते हैं जीरो कॉमा जीरो। मतलब ना तो आपने एक्स में कुछ मूव किया है, ना आपने वाई में कुछ मूव किया है। ओरिजिन के कोऑर्डिनेट होते हैं जीरो कॉमा जीरो। मतलब बेटा इस सिस्टम में, इस प्लेन में, ये जो प्लेन है इसमें आप दो ही चीज़ें दिखा सकते हो, या तो एक्स के अलोंग या आप वाई के अलोंग। इस प्लेन का नाम होता है कोऑर्डिनेट प्लेन, कार्टेशियन प्लेन। इस प्लेन का नाम है कार्टेशियन प्लेन। क्लियर बेटा?
हाँ।
और इस प्लेन में हर एक पॉइंट की दो पोजीशन है। जो पहली पोजीशन है बेटा, फर्स्ट पोजीशन जो एक्स के अलोंग होती है, that is called abscissa, abscissa. और जो सेकंड पोजीशन होती है बेटा, जो वाई का कोऑर्डिनेट कहलाती है, that is called ordinate. और एब्सिसा और ऑर्डिनेट को मिला करके दो जानकारियां बनती हैं जिनको हम सम्मिलित रूप से या कंबाइंडली जिनको हम बेटा कोऑर्डिनेट कहते हैं।
हम्म।
क्या कहते हैं बेटा? कोऑर्डिनेट। कलेक्टिवली जिनको हम कोऑर्डिनेट कहते हैं। बोलिए क्लियर?
हाँ।
अब x के पॉइंट अगर आप प्लॉट करते हैं x axis में, तो x का पहला पॉइंट बनता है one comma zero, second point बनता है two comma zero, third point बनता है थ्री कॉमा जीरो, लाइकवाइज। मतलब x axis में एवरीवेयर y coordinate zero होगा और यही x axis का इक्वेशन है। सिमिलरली y axis में that will be zero comma one, zero comma two, zero comma three, likewise. तो y axis का इक्वेशन क्या होगा? Everywhere x coordinate will be zero. तो ये y axis का इक्वेशन है। तो y axis का इक्वेशन क्या हुआ? X equal to zero. और एक्सिस का इक्वेशन क्या हुआ? Y equal to zero. Y axis पे कौन जीरो होगा? एब्सिसा जीरो होगा। एक्स एक्सिस पे कौन जीरो होगा? ऑर्डिनेट जीरो होगा। बोलिए बेटा क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
हाँ। अब हमें अलग अलग टाइप के ग्राफ ड्रॉ करने हैं। मैंने बताया हम ग्राफ किसका ड्रॉ करेंगे। ग्राफ हम ड्रॉ करेंगे एक्स और वाई में रिलेशनशिप में। तो वाई और एक्स की रिलेशनशिप को हम बोलते हैं बेटा मैथ्स में function. The relationship between the variable, dependent variable and independent variable is called a function.
और इसको हम लिखते हैं y is the function of x, मतलब y जो है x पे डिपेंड कर रहा है, y is the function of x। देखिए एग्जाम्पल, यदि मैंने लिखा y equal to two x plus three, तो जो y की वैल्यू आएगी वो किसकी वैल्यू से निकल करके आएगी, x की वैल्यू से। तो यहाँ पर y की वैल्यू जो है x की वैल्यू पर डिपेंड कर रही है, तो आप इसको क्या लिख सकते हो कि y जो है वो x का फंक्शन है। बोलिए क्लियर कि not clear?
हम्म।
हम्म। अब अगर वेरिएबल x की पावर वन होती है तो डिग्री वाला कंसेप्ट आ जाता है, जिसको मैंने आपको पॉलिनोमियल में पढ़ाया है कि अगर x equal to one होगा तो लीनियर फंक्शन होगा, x equal to to होगा तो क्वाड्रेटिक फंक्शन होगा या क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होगा, x equal to three होगा तो क्यूबिक पॉलिनोमियल होगा।
हम्म।
ये चीज़ें जैसे जैसे क्वेश्चन आती जाएंगी मैं थोड़ा थोड़ा डिस्कस आपको करता जाऊंगा, बट फिलहाल मैं आगे बढ़ रहा हूँ क्वेश्चन को देखते हुए। अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट देखिए मैंने आपको बताया कि ये मेरे पास एक कार्टेशियन प्लेन होता है।
हम्म।
ये जो प्लेन है जिसमें मेरे पास एक एक्स एक्सिस है और एक वाई एक्सिस है, वाई वाई डैश। तो इस पूरे प्लेन को इन एक्सिस ने चार हिस्सों में बांटा है। This is part number one, this is part number two, this is part number three and this is part number four. The first part is called first quadrant, first quadrant. The second part of the plane is called second quadrant. इसको आपकी बुक में Q1 बोला जाता है, इसको Q2, इसको Q3 और इसको Q4। Clear बेटा?
हम्म।
हाँ, तो इसे Q1 बोलते हैं, इसे Q2 बोलते हैं, इसे Q3 बोलते हैं, इसे Q4 बोलते हैं। अब आइए पहले सवाल की ओर चलते हैं। पहला सवाल क्या कह रहा है, हम टाइप ऑफ फंक्शन पढ़ेंगे, बट सबसे पहला जो फंक्शन यहाँ पे आ रहा है बेटा, पहला फंक्शन है, फर्स्ट टाइप ऑफ फंक्शन जो है that is called linear function.
Hmm.
Linear function. तो लीनियर फंक्शन क्या होता है बेटा, अगर if y equal to a x plus b, ये कह लीजिए लीनियर फंक्शन। तो ऐसा फंक्शन जिसमें y की भी पावर वन हो, x की भी पावर वन हो, यहाँ पे y की भी पावर वन है, x की भी पावर वन है, तो ऐसे फंक्शन को आप लीनियर फंक्शन बोलेंगे। और बेटा इसको जब आप प्लॉट करोगे तो आपको ऑलवेज आपको स्ट्रेट लाइन मिलेगी। क्या मिलेगी बेटा?
Straight line.
Straight line मिलेगी हमेशा।
तो इस एक लाइन को आप बनाओगे तो स्ट्रेट लाइन मिलेगी। अब सवाल ये है कि सर बनाएँगे कैसे, आप हमें बेस्ट मेथड बताओ। जैसे एग्जांपल के लिए मैंने आपके सामने लिख दिया three x plus four y equal to twelve. तो बचपन में आपने पढ़ा होगा क्लास टेंथ में ग्राफिकल मेथड से बनाने के लिए कि y को सेपरेट करो, इधर ले जाओ, four y equal to twelve minus three x, और फिर y equal to twelve minus three x upon four, ऐसा करो और यहाँ डब्बे बनाओ, x की वैल्यू डालते जाओ और y की वैल्यू निकालते जाओ।
hmm.
जैसे मैंने फॉर इंस्टेंस x की वैल्यू मैंने जीरो पुट कर दी तो क्या हो जाएगा, twelve minus three into zero, zero हो गया upon four, so twelve by four कितना आ गया बेटा, थ्री आ गया। तो x की वैल्यू ज़ीरो पर y की वैल्यू थ्री आ गई।
हम्म।
ऐसे x की वैल्यू वन डाल दी है ना, तो x की वैल्यू वन डालोगे तो ट्वेल्व माइनस थ्री वन जा थ्री अपॉन फोर, तो कितना हो गया नाइन बाई फोर, ठीक है ना। तो ये वैल्यू आ गई नाइन बाई फोर।
हम्म।
एक तरीका तो ये था। तो आप समझ रहे हैं कि यहाँ पे y क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है, और x क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, because x की वैल्यू आप अपने मन से डालते जा रहे हैं।
हम्म।
अब मेरे पास एक और तरीका है इस ग्राफ को बनाने का, लीनियर फंक्शन को, बेस्ट तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। तो बच्चों जो लीनियर फंक्शन है आपको कुछ इस तरीके से दिया होगा, a x plus b y plus c equal to zero. ये भी लीनियर फंक्शन है, ये ऐसे लीनियर इक्वेशन है, लीनियर फंक्शन दोनों बोल सकते हैं, लीनियर इक्वेशन या लीनियर फंक्शन दोनों बोल सकते हैं आप इसे, और लीनियर फंक्शन दोनों एक ही चीज़ है बेटा। आप कैसे इसको ड्रॉ करोगे? आपको इसको ड्रॉ करने के लिए कुछ ये टेक्निक लगानी है, a x plus b y equal to c को राइट साइड में ले लीजिए माइनस सी। अब माइनस सी का पूरे में डिवाइड कर दीजिए, तो a x upon minus c plus b y upon minus c equal to minus c upon minus c, ये कैंसिल हो गया, वन आ गया। तो a x upon minus c equal to, sorry plus में आएगा, b y upon minus c equal to one. अब इसको डिवाइड में ले लेंगे, एक्स का कोफिशिएंट ए है जिसको हम लिख सकते हैं minus c by a, y का कोफिशिएंट कहलाएगा minus c by b equal to one. ये जो एक्स और वाई के नीचे जो लेंथ आई है ये कहलाते हैं इंटरसेप्ट। इंटरसेप्ट मतलब ग्राफ जो है, जो स्ट्रेट लाइन है, वो एक्स एक्सेस को कितने लेंथ पे काटेगा, एक्स एक्सेस को काटेगा सी बाई ए लेंथ पे, और ऐसे ही वाई एक्सेस को कहाँ पे काटेगा, सी बाई बी पे। बेटा कुछ समझ में आया कि नहीं आया?
हम्म।
नहीं आया।
नहीं आया। चलिए, इसका मतलब हमको इस क्वेश्चन से समझना पड़ेगा। देखिए करते हैं इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन जो फर्स्ट क्वेश्चन आपके बुकलेट का है वही मैं करा रहा हूं। देखिए क्या दे रखा है फर्स्ट क्वेश्चन, ये है हमारे पास पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है the graph of three x plus four y equal to twelve passing through the quadrant. तो चलिए ये मैंने क्वाड्रेंट बना लिए हैं, एक्सेस बना लिए हैं, एक्स डैश, एक्स डैश यहाँ आएगा, यहाँ एक्स आएगा, यहाँ वाई आएगा, यहाँ वाई डैश आएगा। तो क्या कह रहा है, three x plus four y equal to twelve. मैंने बताया था जो इधर पे वन इक्वल के राइट साइड में आपको वन बनाना है, तो जो इधर है उसी का डिवाइड कर दो।
हम्म।
तो three x upon twelve plus four y upon twelve equal to one हो गया। थ्री से काट दीजिए फोर बार, फोर से कट जाएगा थ्री बार, यानी एक्स अपॉन फोर, मतलब एक्स में कितने का लेंथ कटेगा, फोर का, one two three four.
हम्म।
So this point is four comma zero. समझ में आया बेटा?
हम्म।
और y के नीचे थ्री का, तो y में कितना point, one two three. So this length of this point is, this point is called zero comma three. Clear बेटा?
हम्म।
क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
तो दो पॉइंट हमारे पास आ जाएंगे बेटा। एक्स फोर जो है एक्स एक्सेस में होगा और थ्री जो है वाई एक्सेस में होगा। तो इस लेंथ को जो मिलती है इनको हम बोलते हैं इंटरसेप्ट्स। क्या बोलते हैं बेटा?
इंटरसेप्ट।
हाँ। अब जोड़ दीजिए इसको, ये लीजिए लाइन बना दीजिए, दो पॉइंट से होके लाइन जाती है, ये लाइन चली गई है। अब देखिए ये जो लाइन है ये किस किस क्वाड्रेंट में है, क्यू वन में है कि नहीं है?
हम्म।
फर्स्ट क्वाड्रेंट में। क्यू टू में है कि नहीं है?
हम्म।
क्यू थ्री में है कि नहीं है?
नहीं।
नहीं है। क्यू फोर में है कि नहीं है?
है।
तो किस किस क्वाड्रेंट में है? क्यू वन में है, क्यू टू में है और क्यू फोर में है। तो correct answer Q one, Q two, Q four, answer will be D. Clear?
Hmm.
Note कर लें। तो लिख लिया आपने बच्चों?
हम्म।
चलिए अब देखिए एक और कंसेप्ट आपको बता रहा हूं बेटा, मैं आपको पढ़ा रहा हूं मैं मॉडुलस फंक्शन, ठीक है ना। अगली हेडिंग डालेंगे मॉडुलस फंक्शन।
हम्म।
कुछ स्पेशल टाइप ऑफ फंक्शन है जो अलग-अलग टाइप के फंक्शंस होते हैं, उनका पढ़ना जरूरी है। तो पहला है मॉडुलस फंक्शन।
दूसरा है, पहला तो मैंने आपको पढ़ा दिया लीनियर फ़ंक्शन, दूसरा फ़ंक्शन है मॉडुलस फ़ंक्शन, इसी को बोलते हैं हम लोग बेटा और एब्सोल्यूट वैल्यू फ़ंक्शन,
हम्म।
ऐसे कहते हैं हम एब्सोल्यूट वैल्यू फ़ंक्शन। क्या होता है एब्सोल्यूट वैल्यू फ़ंक्शन? जैसे मैं कहूँ कि आप चाहे ज़मीन के तीन मीटर ऊपर जाएँ या तीन मीटर नीचे जाएँ, ए पॉइंट यहाँ है, बी पॉइंट यहाँ है, आप ये ज़मीन था, ग्राउंड था ये, आप तीन मीटर ऊपर गए या तीन मीटर नीचे गए, तो पोजीशन के हिसाब से ये वाला पॉइंट क्या बनेगा? Zero comma three Y axis में, ये क्या बनेगा? Zero comma minus three. But यदि मैं बोलूँ क्यों कितना ऊपर गए तो आप बोलेंगे थ्री मीटर या थ्री यूनिट। मैं बोलूँगा क्यों कितना नीचे गए तो तब भी आप बोलेंगे कितना, थ्री यूनिट। मतलब ऐसा फंक्शन जो केवल मैग्नीट्यूड की जानकारी दे, ऐसा फंक्शन जो केवल मैग्नीट्यूड की जानकारी दे, ऐसे फंक्शन को हम मॉडुलस फंक्शन या एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन कहते हैं।
हम्म। मॉडुलस।
क्लियर हुआ बेटा?
हाँ।
मतलब आपको समझ में आ चुका है कि अगर आप थ्री का मॉडुलस करेंगे तो भी थ्री आएगा और माइनस थ्री का मॉडुलस करेंगे तो भी थ्री ही आएगा,
तो भी थ्री आएगा।
ठीक है। बट प्रोसेस क्या होती है, थ्री में तो प्लस में तो वही का वही दे देगा, बट जब भी आप नेगेटिव इनपुट देते हैं तो ये जो मॉडुलस होता है ये खुद से एक माइनस साइन दे देता है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है और आंसर प्लस थ्री बन जाता है।
हम्म।
प्रोसेस समझ में आई?
हम्म, ये नीचे। हाँ हाँ ठीक है।
भाई ये तो सबको पता है कि माइनस थ्री का प्लस थ्री मिलेगा, बट कैसे मिलेगा?
हाँ।
तो मॉडुलस टूटेगा तो खुद एक नेगेटिव दे देगा, तो वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा।
अच्छा।
समझे आपने?
हम्म। हाँ।
तो यहाँ से मॉडुलस एक्स की डेफिनेशन बनती है, मॉडुलस एक्स इक्वल टू, देखिए तो अगर कोई नंबर एक्स है मैथ्स में तो उसके तीन केसेस हैं, या तो वो नंबर जीरो से बड़ा होगा यानी कि पॉजिटिव होगा, या वो नंबर जीरो के इक्वल होगा, और या वो नंबर जीरो से छोटा होगा, नेगेटिव होगा।
हम्म।
बोलिए क्लियर कि not clear?
हम्म।
तो इस सेंस में मॉड एक्स जब x greater than zero होगा तो किस पे टूटेगा बेटा? प्लस एक्स पे। किस पे टूटेगा?
Plus x.
हाँ ज़ीरो पे x की जगह ज़ीरो पुट कर दीजिए तो मॉड ऑफ़ ज़ीरो कितना आ जाएगा? ज़ीरो ही आ जाएगा।
ज़ीरो।
और x less than zero पे क्या बनेगा बेटा? माइनस एक्स। क्लियर है?
हाँ।
हम्म कोई दिक्कत?
हम्म,
हाँ तो ये बेटा मॉड एक्स का फ़ंक्शन है। अब मॉड एक्स का ग्राफ देख लेते हैं। कैसे बनेगा देखिए बेटा। ये है x axis x x dash और ये वाई वाई डैश। बोलिए क्लियर कि not clear?
हाँ।
अब देखिए यहाँ पे आपको मॉड एक्स का ग्राफ बनाना है तो ज़ीरो पर तो ज़ीरो है तो पहला पॉइंट एक तो यही मिल गया, ज़ीरो पर ज़ीरो, एक्स भी ज़ीरो वाई भी ज़ीरो। क्लियर कि not clear?
हाँ।
हाँ याद रखिएगा y equal to mod x होता है, मतलब जो आउटपुट निकलता है उसे एज अ वाई लिया जाता है, ठीक है।
हम्म।
x greater than zero के लिए, x greater than zero के लिए जब ज़ीरो से बड़ा है तो x greater than zero के लिए फ़ंक्शन क्या निकल रहा है? Y equal to x, मतलब straight line, y equal to x, जितना y है उतना x है।
hmm.
ये लाइन कैसे बनती है बेटा? इस तरीके से बनती है। This is called y equal to x. बोलो समझ में आया?
हाँ। हाँ, विदाउट वो मॉड, मतलब आजू बाजू।
और आजू बाजू, हाँ ये x के लिए है y equal to x, clear?
मतलब हम्म हम्म हम्म।
और तीसरा x less than zero के लिए, मतलब नेगेटिव साइड के लिए क्या बनता है equation? y equal to minus x, मतलब
माइनस है।
इस तरीके से लाइन जाएगी। क्लियर?
हम्म।
हाँ तो ये बन जाएगा y equal to x और y equal to minus x. तो ये है बेटा ग्राफ ऑफ मॉडुलस फंक्शन, ठीक है।
माइनस।
बना लीजिए इसको, ये बहुत काम की चीज़ है।
हाँ।
ये मॉडुलस फंक्शन का ग्राफ है, ये बहुत एग्जाम में है आपके। तो देखिए हमने क्या देखा, हमने y equal to mod x का ग्राफ सीख लिया और y equal to जो मॉड x का ग्राफ है ये बनता है, V shape का ग्राफ बनता है। ये पॉजिटिव साइड है तो यहाँ y equal to plus x और ये नेगेटिव साइड है तो y equal to minus x.
हम्म।
आप चाहें तो y equal to plus x का ग्राफ आप सेपरेटली भी बना सकते हैं, अगर आपको नहीं बनता तो तो y equal to x का ग्राफ आप सेपरेटली भी बना सकते हैं। कैसे बनेगा?
ये x ले लीजिए, ये y ले लीजिए। X की वैल्यू वन पे y की वैल्यू टू, x की वैल्यू टू पे y की वैल्यू टू, x की वैल्यू थ्री पे y की वैल्यू थ्री। तो इस फ़ंक्शन को बोलते हैं हम बेटा आइडेंटिटी फ़ंक्शन। क्या बोलते हैं बेटा?
आइडेंटिटी फंक्शन.
हाँ, मतलब जो दे रहे हैं वही मिल रहा है। वन दे रहे हैं तो वन मिल रहा है, टू में दे रहे हैं तो टू मिल रहा है, और थ्री दे रहे हैं तो थ्री मिल रहा है। तो यही इसको प्लॉट करते हैं। तो x इक्वल टू जीरो पे y इक्वल टू जीरो, एक पॉइंट और लिख देता हूँ, जीरो पे जीरो। फिर वन, x पे वन तो y पे भी कितना मिलेगा? वन, तो that point will be one comma one.
One
फिर x पे टू तो y पे भी क्या मिलेगा? टू ही मिलेगा, तो that point is two comma two.
टू
अगर x पे थ्री तो y पे भी क्या मिलेगा हमको? थ्री ही मिलेगा।
three
So this point refers three comma three. If x equals to four तो y पे भी क्या मिलेगा? फोर ही मिलेगा, तो this point is four comma four.
four.
सारे पॉइंट को जोड़ दीजिए और आपका ग्राफ आ चुका है जोड़ने पर। The name of this line is y equal to x. Clear कि not clear?
Hmm.
Any problem?
नहीं।
हाँ, ये हो गया।
ये अलग फंक्शन है।
कौन सा अलग फंक्शन है?
ये अलग है, मतलब वो अलग था और ये दोनों अलग अलग है।
ये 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 यही है बेटा, y equal to mod x है और mod x की तीन वैल्यूज निकलती हैं, positive x for x greater than zero, zero for x equal to zero and minus x for x less than zero. तो ये बेटा पहला पार्ट है इसका, इधर का। समझे कि नहीं समझे
मतलब?
बेटा? ये इसका राइट पार्ट है ना, क्योंकि मॉड x के तीन पार्ट है ना, एक जीरो पर, एक जीरो के राइट साइड और एक जीरो के लेफ्ट साइड। तो ये जीरो के राइट साइड वाला हिस्सा ऐसा बनेगा, y इक्वल टू एक्स है ना, बोलो हाँ है ना।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और लेस देन के लिए क्या y equal to minus x है,
हाँ। हम्म।
जीरो से कम के लिए, मतलब निगेटिव के लिए, यस और नो।
हम्म।
तो वो ग्राफ ऐसा चला जाएगा।
हाँ।
क्लियर?
हाँ।
उसको ही बना के दिखाऊं कि समझ में आ गया?
उसमें भी बस ऐसे ही रहेगा, बस अपोजिट साइड में रहेगा ना।
हाँ हाँ हाँ, x equal to one, y y equal to one,
और जीरो जीरो पे कैसा रहेगा?
zero zero पे पॉइंट वही है, वो तो पॉइंट हो गया ना, x equal to x equal to zero पे y इक्वल टू जीरो आ रहा है।
बस बीच में एक पॉइंट रहेगा।
क्लियर?
तो बस बीच में जीरो जीरो रहेगा।
बीच में जीरो जीरो रहेगा, बिल्कुल सही। ठीक है,
ठीक है।
यदि आपको सेकेंड पार्ट देखना है तो मैं दिखा देता हूँ। सेकेंड पार्ट जो अपना बन रहा है y equal to minus x बन रहा है, ठीक है ना। ये लीजिए,
हम्म।
ये देखिए, अब x की वैल्यू डालते जाइए और y की वैल्यू निकालते जाइए। X equal to zero पे y की value zero, this is zero comma zero. X equal to one, तो x की जगह वन डालेंगे तो माइनस ऑफ वन यानी कि माइनस वन हो जाएगा। तो x equal to one पे y equal to minus one आएगा। बोलिए यस की नो?
हम्म।
तो x equal to one पे y equal to minus one, तो देखिए x equal to one but y equal to minus one, तो ये देखिए y की वैल्यू माइनस वन, तो पॉइंट यहाँ पे मिलेगा।
हम्म।
क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
y equal to minus x पे x equal to, हाँ, गलत बोल दिया मैंने, x equal to one पे y equal to minus one, हाँ ठीक है, बिल्कुल सही है,
हम्म।
क्योंकि y equal to minus x आ रहा है तो y की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी। क्लियर? बेटा बेटा बट हम गलत कर रहे हैं, हम तो निगेटिव साइड रख, रख रहे हैं, तो यहाँ पे हमें माइनस रखना पड़ेगा और y की value minus minus plus one आएगी। थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया मैंने आपको यहाँ पे, फिर से समझाता हूँ।
हम्म हम्म।
देखिए हम्म, हम तो निगेटिव साइड चल रहे हैं तो वन तो रख ही नहीं सकते हैं। X की वैल्यू मैं माइनस वन रखता हूँ, है ना, तो क्या अप्लाई होगा, y equal to minus x, तो y equal to minus और x की वैल्यू माइनस वन।
हम्म।
बोलिए माइनस माइनस कितना आ गया, प्लस वन आ गया कि नहीं आया?
हाँ।
तो y इक्वल टू कितना आएगा, प्लस वन आएगा। क्लियर?
प्लस वन।
अगर आप x की वैल्यू माइनस टू रखेंगे तो माइनस ऑफ माइनस टू क्या मिल जाएगा, प्लस टू मिलेगा। बोलिए
हाँ।
हाँ, तो देखा आपने x equal to minus one पे वैल्यू क्या मिली y की, प्लस वन, तो एक पॉइंट ही हो गया।
Plus one.
x equal to minus two पे वैल्यू क्या मिली y की बेटा, प्लस टू, तो दूसरा पॉइंट ही हो गया।
प्लस टू।
ऐसे x equal to minus three put करेंगे तो वैल्यू प्लस थ्री मिल जाएगी, तो एक पॉइंट अपना ये हो गया, माइनस थ्री प्लस थ्री।
हम्म।
अब तीनों को अटैच कर दीजिए, तो ये देखिए ये हो गया अपने पास ग्राफिकल लाइन बन गई y equal to minus x. Clear? तो मॉड एक्स में मतलब दोनों ही, दोनों क्या तीनों पार्ट इंक्लूड होते हैं।
हाँ।
अगर आपके पास कोई function y equal to mod x है तो y equal to mod x means first value x for x is greater than zero, zero for x equal to zero and minus x for x less than zero. ठीक है, नहीं आया समझ बेटा?
हम्म एक सेकेंड।
ये जो लाइन है ये कहलाएगी y इक्वल टू एक्स और ये लाइन कहलाएगी y equal to minus x.
लिख रही y equal to minus x.
हाँ, क्योंकि y की तीन वैल्यू हैं, पॉजिटिव के लिए y plus में जा रहा है और निगेटिव के लिए y minus में जा रहा है, जीरो के लिए जीरो पे है।
माइनस में जा रहा है।
क्लियर?
ठीक। हाँ।
Any problem?
नहीं।
डन। आगे बढ़े कि लिखेंगे इसको?
हम्म। हाँ।
चलिए अब देखिए नेक्स्ट है, आपको मैं बताता हूँ अगला फंक्शन है बेटा, the name of the function is reciprocal function.
आगे।
Reciprocal function, reciprocal function होता है कितना बेटा, इसको बोलते हैं function of x equal to one upon x, और फंक्शन ऑफ एक्स को आउटपुट यानी कि y बोला जाता है, तो ये y equal to one by x ये होता है। एफ एक्स को ही हम y बोलते हैं, मतलब आउटपुट y होता है, तो y equal to one by x.
हम्म।
अब इसको चलिए प्लॉट करते हैं। तो यदि मैं कुछ वैल्यूज़ डालता हूँ, x की वैल्यू जीरो अगर डालूंगा, यहाँ पे x की वैल्यू है और यहाँ पे y की वैल्यू है।
हम्म।
देखिए अगर मैं x की वैल्यू जीरो डालूंगा तो वन अपॉन जीरो कितना आ जाएगा, इन्फानाइट आ जाएगा। अगर मैं x की वैल्यू जीरो डालता हूँ तो वन बाई जीरो इन्फानाइट आ जाएगा। x की वैल्यू वन पे y की value one, because one upon one equal to one आएगा। बोलिए आएगा कि नहीं आएगा बेटा, बोलिए जल्दी जल्दी।
हाँ।
x equal to one पे y by y equal to one होगा कि नहीं होगा?
हाँ।
Next x equal to two रख दीजिए। अगर x इक्वल टू आप टू रख देते हैं तो y is equal to one by two मतलब जीरो पॉइंट फाइव, तो x equal to to रखने पर y की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव। क्लियर कि not clear? Hello,
hello.
हाँ क्लियर कि not clear बेटा?
हेलो।
हाँ बोलिए ना।
हाँ हाँ ठीक है।
तो देखिए x की वैल्यू टू डाल दी तो जीरो पॉइंट फाइव आ गया। अब आप x की वैल्यू माइनस वन डालिए, बताइए बेटा कितना आएगा।
हम्म।
x की वैल्यू माइनस वन पे y की वैल्यू बताइए कितनी आ रही है?
माइनस वन हाँ।
माइनस वन आ रही है। और x की वैल्यू माइनस टू पे कितनी आ रही है y की वैल्यू?
माइनस वन पॉइंट फाइव आएगी क्या?
नहीं आएगी, माइनस जीरो पॉइंट फाइव आएगी x की वैल्यू माइनस टू पे।
अच्छा। हम्म जीरो पॉइंट फाइव।
नहीं आएगी क्या?
क्या आएगी वैल्यू बोलिए?
Minus zero point five.
बिल्कुल सही, माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब आइए इस ग्राफ को मैं बनाता हूँ आपके सामने, तो ग्राफ क्लियर हो जाएगा। देखिए क्या हो रहा है, एक है जीरो, तो जीरो के पॉजिटिव साइड ये है और जीरो के नेगेटिव साइड ये वाली पार्टी है।
हम्म।
तो जीरो पर इन्फिनिटी है बट वन पर वन है, तो x equal to one पे y इक्वल टू वन।
हम्म।
ये देखिए क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
अब x इक्वल टू टू पे y equal to zero point five, तो जीरो पॉइंट फाइव कहाँ पे होता है? यहाँ पे होता है। और x की वैल्यू कितनी आ रही है?
हाँ।
टू आ रही है।
टू।
तो x की वैल्यू टू पे y की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव, पहले कितनी थी? वन कॉमा वन थी, और दूसरी कितनी आ गई? Two comma zero point five.
zero.
Clear कि नॉट क्लियर?
हाँ।
इधर देखिए x की वैल्यू माइनस वन पे y की वैल्यू माइनस वन, तो x की वैल्यू माइनस वन और y की वैल्यू माइनस वन, तो minus one comma minus one, ठीक है बेटा।
हम्म, हाँ।
और सेकंड है x की वैल्यू माइनस टू है, ये x की वैल्यू है, और y की वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव, वो भी माइनस का, तो minus two comma minus zero point five, ठीक है बेटा।
हम्म। हाँ।
अब इसका ग्राफ आप सोचिए कैसा जाएगा, देखिए जरा। और जीरो पर क्या आ रही है? इन्फिनिटी आ रही है, मतलब x इक्वल टू जीरो पर वैल्यू देखिए पीछे आ रहे हैं तो वैल्यू बढ़ती जा रही है, बढ़ रही बेटा,
इन्फिनिटी। हाँ।
क्योंकि x जितना छोटा होगा y की वैल्यू उतनी बड़ी होगी। यस कि नो?
यस।
हाँ। तो ग्राफ कैसा बनेगा देखिए, जितना पीछे आप आएंगे x की वैल्यू जितनी छोटी होगी y की वैल्यू इन्फिनिटी टच करेगी, तो ये, और x जितना बढ़ता जाएगा y उतना छोटा होता जाएगा। आ रहा समझ में कि नहीं आ रहा है?
हाँ।
क्लियर हुआ लेफ्ट साइड का ग्राफ, राइट साइड का क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हम्म। हाँ। हम्म।
हाँ, तो ये बेटा ग्राफ है आपका राइट साइड का, ठीक है, क्लियर।
रेसिप्रोकल फंक्शन। हम्म।
अब बेटा लेफ्ट साइड का ग्राफ देखिए, लेफ्ट साइड में भी अगर आप इधर जाते जा रहे हैं माइनस थ्री पुट करिए, अगर x में आप माइनस थ्री पुट करेंगे तो वन अपॉन माइनस थ्री मतलब जीरो पॉइंट थ्री थ्री, वो भी माइनस का, मतलब और छोटा हो गया। पहले जीरो पॉइंट फाइव था, अब जीरो पॉइंट थ्री थ्री यहाँ कहीं पर और छोटा हो गया।
हम्म।
यस और नो?
हाँ।
तो ग्राफ देखिए इधर पे जाके कैसे बनेगा, यहाँ जीरो पे तो इन्फिनिटी पे रहेगा, माइनस इन्फिनिटी, वन पे ये हुआ, टू पे ये हुआ कम, और कम होता जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया बताइए?
हम्म।
तो ये जो ग्राफ है बेटा ये है रेसिप्रोकल फंक्शन का ग्राफ, बना लीजिए बेटा इसको।
ओके
हाँ।
हाँ तो ये रेसिप्रोकल फ़ंक्शन का ग्राफ है and name of this graph is called reciprocal function और इसका फ़ंक्शन होता है y equal to one by x.
hmm.
बहुत अच्छे से बनाइएगा ग्राफ और समझ के बनाइए जो भी बना रहे हैं आप।
ठीक। हम्म। ये ऊपर y equal to one by x है, नीचे y equal to one by minus x है।
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं बेटा, सेम ग्राफ है ना, x की वैल्यू आपने नेगेटिव डाली है ना।
बस वैल्यू अलग रखी है।
हाँ वैल्यू अलग रखेंगे ही, वैल्यू तो आपको पूरी रखने का राइट है ना, ग्राफ सेम है बेटा।
हम्म।
वो मॉडुलस फ़ंक्शन स्पेशल फ़ंक्शन था,
हम्म।
समझ गए ना,
हम्म।
इसलिए उसमें माइनस एक्स अलग से डिज़ाइन किया गया, वो डिज़ाइंड फ़ंक्शन है और ये ऐसा ही है।
हम्म।
क्लियर हुआ?
हाँ।
एनी प्रॉब्लम?
नहीं।
आगे चले।
हाँ।
तो ये बेटा y equal to one by x का ग्राफ है। अब कुछ मैं आपको रूल पढ़ा रहा हूँ बेटा, कुछ बढ़िया बढ़िया चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपके पास कोई फंक्शन है, कोई भी फंक्शन है और उसमें आप थोड़ा बहुत बदलाव कैसे कैसे करते हो। जैसे मान लीजिए बेटा आपके पास कोई फंक्शन है y is equal to function of x, इसका ग्राफ सपोज बेटा ऐसे गया हुआ है, ऐसे, ठीक है, बोलो हाँ है ना।
हाँ।
अगर बेटा आपने जानबूझ करके एक नेगेटिव लगा दिया इस ग्राफ के आगे, माइनस कर दिया, बोलो हाँ है ना,
हाँ।
बेटा ग्राफ जस्ट नेगेटिव एक्सेस में पहुँच जाएगा, मतलब ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर। तो ये ग्राफ कैसा हो जाएगा बेटा, ऐसा हो जाएगा। दिख रहा है आपको कि नहीं दिख रहा है?
हाँ।
हाँ, तो मतलब ग्राफ जो है रिफ्लेक्ट हो जाएगा एक्स एक्सेस के अबाउट। समझ में आया कि नहीं आया? अगर आप माइनस लगा रहे हैं तो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हम्म।
नहीं हुआ।
हुआ।
चलिए देखिए कुछ एग्जाम्पल से करेक्ट करता हूँ। जैसे मान लीजिए बेटा आपके पास एक ग्राफ है y equal to x square का ग्राफ, इसका ग्राफ मैं आपको बना के दे रहा हूँ, ये देखिए, ये है बेटा y equal to x square का ग्राफ। आप चाहें तो नंबर वैल्यू लेकर के आप बना सकते हैं। टू डिग्री का पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है बेटा, पैराबोला बनता है, तो y equal to x square. Clear कि नॉट क्लियर?
बोलो यस कि नो?
यस।
अगर बेटा मैं कर दूं माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दूं माइनस एक्स स्क्वायर, तो ग्राफ क्या होगा बेटा?
हम्म।
जस्ट अपना फेस बदल देगा, चेहरा पलट देगा।
हम्म,
ये हो जाएगा बेटा y equal to minus x square. Clear कि not clear?
Clear.
कोई दिक्कत?
नहीं।
तो देखिए एक क्वेश्चन और देता हूं। जैसे आपको क्वेश्चन मैंने पढ़ाया अभी, ग्राफ पढ़ाया मैंने y equal to mod x, तो y equal to mod x का ग्राफ बेटा ये आता है, देखिए ऐसा आया ना, बोलिए यस कि नो?
यस।
हाँ। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लूं y equal to minus mod x, तो इसका ग्राफ बेटा जस्ट आप पलट देंगे, ये आ जाएगा। बोलो क्लियर कि not clear?
Minus बाहर है इसलिए।
माइनस करने से, हाँ बाहर है, माइनस करने से चीजें बिल्कुल पलट जाएंगी एक्स एक्सेस के अबाउट।
और अंदर होता तो।
वो एक अलग चीज है, वो भी बताता हूँ, रुको जरा। बोलो क्लियर कि not clear?
Clear.
ठीक है ना। तो y equal to minus mod x में ग्राफ ही आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन करता हूँ आपसे। अभी मैंने आपको बताया बेटा function y is equal to one upon x का, ऐसा कुछ बताया था,
हाँ।
बताया?
हाँ।
आप मुझे फंक्शन बताओ, माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दिया माइनस वन बाई एक्स का, बताइए क्या होगा?
हम्म, हम्म।
कॉपी में बनाइए,
दोनों कर्व नीचे दोनों कर्व नीचे आ जाएंगे।
कॉपी में बना के मुझे व्हाट्सएप में भेजिए आप, मैं देखता हूँ। दोनों कर्व नीचे आ जाएंगे। अच्छा
पता नहीं मुझे।
नहीं पता।
नहीं।
देखिए मैंने कहा था ग्राफ जो होता है रिफ्लेक्ट हो जाएगा पूरा का पूरा, ओके। तो ये वाला जो हिस्सा है बेटा, ठीक है ना, ये वाला जो हिस्सा है ये रिफ्लेक्ट होकर के यहाँ आ जाएगा, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
हाँ, तो ग्राफ कैसा बन जाएगा, ये वाला पार्ट ऐसा चला जाएगा, क्लियर,
हम्म।
और ये वाला पार्ट जो है इस तरीके से चला जाएगा,
अपोजिट हो जाएगा।
बिल्कुल। एक्स एक्सेस के अबाउट ग्राफ रिफ्लेक्ट हो जाता है, ठीक है,
हम्म। हम्म।
क्लियर कि not clear?
हाँ।
तो ये जो ग्राफ बनेगा ये किसका बन जाएगा, y equal to one by x का,
हम्म।
माइनस वन बाई एक्स का, गलती से वन बाई एक्स बोल गया, minus one by x.
हाँ minus.
Clear कि not clear?
हाँ।
कोई प्रॉब्लम?
नहीं।
तो ये ग्राफ किसका बन गया, y equal to minus one by x का। आप पुट करके भी देख सकते हैं।
माइनस वन बाई।
अगर आप ये देखिए इसमें ग्राफ में ये x की वैल्यू है और ये y की वैल्यू है। अगर आप x की वैल्यू वन डालते हैं तो माइनस वन अपॉन एक्स यानी कि माइनस वन, तो देखिए x की वैल्यू वन पे माइनस वन आ रहा है, आ रहा है माइनस वन।
हम्म।
x की वैल्यू वन पे कितना मिल रहा है, माइनस वन। क्लियर?
हम्म।
क्लियर?
हाँ।
और x की वैल्यू माइनस वन डाल करके देखिए तो minus one upon minus one minus one cancel plus one तो माइनस वन पर प्लस वन दिख रहा है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है?
हाँ।
हाँ। ग्राफ टेस्ट करना बहुत ईजी है। सीधे पॉइंट पकड़ो, बिठाल के देख लो। क्लियर कि not clear?
Clear.
Yes. अगला कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट क्या है? अगला कंसेप्ट ये कह रहा है बेटा कि अगर आपके पास कोई भी ग्राफ दिया गया है, suppose y equal to f x कोई ग्राफ दिया गया है, यूं दिया है बेटा, इस तरीके से आपको ग्राफ दिया गया है, ये ऐसा, ठीक है, बोलो यस।
हम्म। यस।
अगर आपको इस ग्राफ का मॉडुलस कर दिया जाए एक एक से, मतलब mod x mod f x, समझ में आया बेटा? तो मॉड का काम क्या होता है?
हम्म।
नेगेटिव को पॉजिटिव की तरफ धकेलना। तो बेटा ग्राफ कैसा बन जाएगा? ये वाला तो ठीक था क्योंकि ये तो इसमें पॉजिटिव था वाई, बोलो हाँ भाई, ऊपर तरफ तो पॉजिटिव ही था ना, बोलो यस और नो।
हाँ।
अब ये निगेटिव वैल्यू यहाँ से वाई की आना शुरू हुई, बट मॉड निगेटिव नहीं दे सकता, तो क्या कर देगा, इसको पलट देगा।
हाँ। हाँ।
बोलो क्लियर कि not clear?
हाँ।
समझे कि नहीं समझे?
हम्म।
जैसे एग्जाम्पल के लिए एक और क्वेश्चन देता हूं। अगर आपके पास क्वेश्चन है y equal to sine x, तो साइन एक्स का ग्राफ ये होता है बेटा। साइन एक्स का ग्राफ बेटा कुछ इस तरीके से आता है,
हम्म।
ये है साइन एक्स का ग्राफ। अगर आपको y equal to mod sine x कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा बताइए ग्राफ में? मॉड कभी नेगेटिव हो नहीं सकता है, बताओ क्या हो जाएगा?
ऊपर चला जाएगा।
कौन ऊपर चला जाएगा?
ये नीचे वाले कर्व भी ऊपर हो जाएंगे।
बिल्कुल सही, जो नेगेटिव वाले कर्व हैं वो ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे। समझ में आ गया?
हम्म। हाँ।
पलट जाएंगे, रिफ्लेक्ट हो जाएंगे और ऊपर हो जाएंगे। तो ये बन जाएगा बेटा किसका graph? Y equal to mod sine x का।
mod.
ठीक है बेटा, चलिए अब जल्दी से अपने क्वेश्चन नंबर 24 पे आइए शीट के।
हाँ। हम्म।
आ गए हैं कि नहीं आए हैं?
एक सेकंड।
क्वेश्चन नंबर 24, ओके।
हम्म। हाँ।
चलिए क्वेश्चन नंबर twenty four, ये तो एटीन है और ये मेरे ख्याल से ट्वेंटी फोर यहीं पर है।
Graph of वन अपॉन एक्स का ग्राफ।
चलिए तो ट्वेंटी फोर क्वेश्चन पे हम आ चुके हैं। आपको मुझे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर के सारे ग्राफ बना के दिखाने हैं,
हाँ। हम्म,
ठीक है।
इसमें F x is equal to दिया है, मतलब वो ही है ये बा- अच्छा।
एफ एक्स यानी वाई ही होता है ना भाई, हम्म वाई वाई होता है, एफ एक्स का नाम वाई ही होता है।
वाई इज इक्वल टू है, वाई होता है।
देखिए क्वेश्चन क्या दिया है ट्वेंटी फोर में आपको, draw the graph of f x equal to one by x minus one upon x. तीन फंक्शन दिए गए आपको, आपको तीन फंक्शन यहाँ पे ड्रॉ करने हैं।
हम्म।
एक है वन बाई एक्स है और एक है, देखिए आपने फिर से फोटो आज सीधी नहीं भेजी, अब मैं क्रॉप करता हूँ तो गलत कटता है, देखिए ऐसे आप सीधी फोटो रख के भेजा करिए, हैं हाँ।
हम्म। अच्छा। हाँ।
तो देखिए जो आपके पास ग्राफ्स हैं, तीन ग्राफ हैं आपके पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में, f x equal to one upon x minus one upon x और तीसरा मॉड वन बाई एक्स।
hmm,
तो बहुत ही सरल सवाल है। पहला वन बाई एक्स तो मैंने आपको बता ही दिया, बोलिए यस और नो।
हाँ। हाँ।
पॉजिटिव पे पॉजिटिव आता था और नेगेटिव पे नेगेटिव झूम जाता, ठीक है, क्लियर।
हाँ। हाँ।
ये पहला आंसर हो गया। दूसरा माइनस वन बाई एक्स मैंने बता दिया, रिफ्लेक्ट कर दो, इधर ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर, ठीक है ना।
हाँ। हाँ।
तो ग्राफ ऊपर का नीचे आ जाएगा, ये हो जाएगा और ये हो जाएगा, क्लियर।
मॉड में दोनों राइट पॉजिटिव तरफ। हाँ।
और तीसरा है mod of one by x, मतलब ये जो वन बाई एक्स था इसी का मॉड ले लो, मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ भी चाँद बनेगा और यहाँ भी चाँद बनेगा।
दोनों पॉजिटिव। फर्स्ट और फोर्थ में।
क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
देख लीजिए आंसर। तो y is equals to ये क्या है, mod of one by x, clear.
हम्म। हाँ।
अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए किस क्वाड्रेंट में है ग्राफ, तो ये फर्स्ट में जा रहा है और किसमें जा रहा है, सेकंड में।
हम्म।
क्लियर,
हाँ।
एनी प्रॉब्लम?
नहीं।
चलिए तो डन, आज की क्लास को यहीं पर ओवर करते हैं बच्चों। और आपको कुछ वर्कशीट मैंने भेजी है ग्रुप में, तो आप ग्राफिकल क्वेश्चन स्टार्टिंग करिए ग्राफ बनाना, क्योंकि ग्राफ में अप्रोच अभी आते टाइम लगेगा। जब धीरे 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 अप्रोच आ जाएगी तो आपको चीज़ें बननी शुरू हो जाएँगी, ठीक है,
हम्म। हम्म।
कोई दिक्कत?
नहीं।
ये देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन था, एक बार मैं इस पर थोड़ा सा हाँ तो यहाँ पर हमने क्या किया है, y equal to f x equal to one by x mod का, तो इसका मॉड लेने के लिए हमने ये पहुँचा दिया। मैंने बताया था जब भी आप मॉड लेंगे तो क्या हो जाएगा, सारा का सारा पॉजिटिव में शिफ्ट हो जाएगा। तो ये तो था ही पॉजिटिव में, ये वाला जो नेगेटिव पार्ट है ये प्लस में चला जाएगा। क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
ठीक है, एग्जाम्पल एक और बता देता हूँ आपको मैं। जैसे कि आपके पास कोई लाइन है y equal to suppose two x plus three और इसका ग्राफ कुछ ऐसा आ रहा है इस तरीके से, और यदि आपने इसके ऊपर mod two x plus three लगा दिया, मतलब क्वेश्चन में इसके ऊपर क्या लगा दिया, मॉड लगाया, तो जैसे ही आप मॉड लगाएंगे तो ये जो नेगेटिव वाली पार्टी थी ये पलट करके यूं हो जाएगी।
हम्म। मॉड।
समझ रहे हैं आप?
हम्म।
हाँ, तो यहाँ से ये चेंजेस बस आ जाएंगे, ये जो मैं दिखा देता हूँ, ठीक है ना, ये चेंजेस आ जाएगा। तो जो नेगेटिव था पहले वो किस में हो जाएगा, प्लस में।
हम्म। हाँ।
क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
हाँ, क्योंकि याद रखिएगा आप अगर सीधे सीधे माइनस बाहर लगाते हैं या मॉड लेते हैं तो रिजल्ट सीधे सीधे किस पे पड़ता है, वाई पे। जैसे मॉड लगाने पे वाई को पॉजिटिव होना ही है क्योंकि मॉड का आंसर पॉजिटिव आएगा।
हम्म।
तो अगर आप कुछ भी बाहर कुछ भी करते हैं तो रिजल्ट सीधे सीधे किस पे मिलेगा, वाई पे।
हम्म।
तो इस काम को बोलते हैं स्केलिंग करना।
हम्म।
क्या करते हैं बेटा, स्केलिंग।
चलो।
क्लियर हो गया कि नहीं हुआ?
हम्म।
हम्म। जैसे आपने यदि आ, कोई ग्राफ है आपके पास में, ऐसा देखिए कोई ग्राफ आपके पास में है, यूं है आपके पास ग्राफ, इस ग्राफ का नाम है y equal to f x.
हम्म।
अब आपने स्केलिंग कर दी माइनस वन से, मतलब माइनस एफ एक्स, ठीक है।
हम्म।
तो क्या बनेगा बेटा नया वाला ग्राफ माइनस एफ एक्स, इस तरीके से, क्योंकि निगेटिव का असर सीधे सीधे y पे मिलेगा और ये निगेटिव हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
ओके, मतलब पहले सारे आंसर आपके प्लस में थे, अब सारे आंसर आपके क्या हैं, नेगेटिव में।
हाँ। हाँ। माइनस।